रोल्स, wrap, Frankie, टाकोस, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिसको सुन के ही मुँह में पानी आ जाता है और बनाने की सोचो तो लगता है बहुत लंबा काम, लेकिन अब आपको घंटों काम करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। नहीं मार्केट से Tortilla wrap खरीद के लाने की ज़रूरत है। झटपट मिनटों में मार्केट स्टाइल Tortilla wrap आप घर पर बनाओगे, वो भी बिना आटा गूँथे, बिना बेले, बिना रोटी बनाए, बिना ईस्ट, बिना घंटों लगाए। आप इसका यूज़ किसी भी रेसिपी में कर सकते हो, आप इसे स्टोर भी कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं recipe. Hey all of you, welcome to my cooking vlog. I hope you all are doing well. तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो रेसिपी के लिए यहाँ पे हमने एक बोल ले लिया है जिसके अंदर हम लेंगे मैदा। यहाँ पे मैं मैदे का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं मार्केट स्टाइल बना रही हूँ, लेकिन आप हेल्दी वाला बनाना चाहो तो यहाँ पे गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हो। मैं दो कप यहाँ पे मैदा ले रही हूँ। आप एक कप मैदा एक कप गेहूँ से भी बना सकते हो, दो कप गेहूँ से भी बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे दो कप मैदा ले रही हूँ। मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी, कप कुछ भी सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे इस प्रकार से दो कप ले लेना है हमें। उसके बाद यहाँ पे मेज़रमेंट एकदम सिंपल है। दो कप यहाँ पे जो भी आप लो मैदा, तो उसके सामने हमें दो कप पानी यूज़ करना है। तो पहले एक, एक कप मैंने पानी ऐड कर दिया है और दूसरा कप भर के मैं साइड में रख रही हूँ। आप चाहो तो इसे विस्कर की मदद से घोल सकते हो या चाहो तो आप इसे मिक्सचर के बोल के अंदर भी कर सकते हो, तो आपको आसानी रहेगी। और एक बार घुमा ले अच्छे से, उसके बाद फिर से दूसरा कप पानी यहाँ पे ऐड कर दे और फिर उसे अच्छे से मिक्स करें। यहाँ पे ध्यान रखना है कि गुठली बिल्कुल भी न रहनी चाहिए, वरना हमारी Tortilla wrap अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे गुठली बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए। आगे हम देखते हैं तो इसके अंदर हमने डाल दिया है एक छोटी चम्मच शुगर डाल देना है हमें, एक छोटा और आधी चम्मच के करीब या टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे हमें सॉल्ट यूज़ करना है ताकि टेस्ट अच्छा आए। और फिर इसके अंदर हमें यूज़ करना है मिल्क पाउडर ताकि मार्केट जैसा ही बनकर तैयार हो। तो मिल्क पाउडर यहाँ पे हमें एक बड़ी चम्मच यानी कि टेबल स्पून यहाँ पे एक लो या फिर नॉर्मल चम्मच लो तो तीन टेबल तीन टीस्पून लो। तो यहाँ पे मैंने तीन टीस्पून नॉर्मल चम्मच ली है, तो तीन टीस्पून मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर ऐड कर दिया है। देखिए <clears throat> अभी इसके आगे की प्रोसेस के लिए हमें यहाँ पे ऑयल भी यूज़ करना है। तो नॉर्मल सा ऑयल आप यहाँ पे यूज़ करें। मैंने सींग तेल का यूज़ किया है तो वो भी मैं नॉर्मल तीन चम्मच ले रही हूँ। अगर टेबल स्पून लो तो एक टेबल स्पून लो, वरना नॉर्मल स्पून लो तो तीन चम्मच ले लो यहाँ पे। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करो फ्रेंड्स।
इसे अच्छे से मिक्स करना मस्ट है। आप अगर हाथ से नहीं कर पा रहे हो तो इसे आप मिक्सचर के जार के अंदर भी यूज़ करके बना सकते हो। तो इसे प्रॉपरली मेल्ट हो जाना चाहिए, कोई भी गुठली अंदर नहीं रहनी चाहिए। इस प्रकार से हिला ले। देखिए आप इसे उठाकर देखोगे तो ये देखिए एकदम फ्लोइंग कंसिस्टेंसी वाली है, बिल्कुल तुरंत ही यह गिर जाती है और रिबन बिल्कुल नहीं बन रही है, आप देख सकते हो। तो इस प्रकार की हमें घोल की ज़रूरत है। अब इसे ढककर हमें पाँच से सात मिनट या दस मिनट आप इसे रेस्ट पर रख दो ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। देखिए अभी आगे फिर से मैं आपको दिखा रही हूँ ये कैसी बनकर तैयार हुई है। देखिए अब हम इसमें से तातिया Tortilla wrap बनाएंगे जो आप किसी भी रेसिपी के अंदर यूज़ कर सकते हो। तो देखिए अब हम इसमें से रेसिपी बनाने के लिए पहले तो हम यहाँ पे पैन ले लेंगे। नॉनस्टिक वाला पैन लिया है मैंने, आप कोई भी वाला पैन ले सकते हो। तो पैन को अच्छे से ग्रीस कर ले पहले, अगर ऑयल से आप चाहो तो ग्रीस कर सकते हो। मैं ऐसे ही कर रही हूँ, मेरा तो ऐसे ही उखड़ जाता है तो मुझे ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपका अगर अच्छा नहीं है नॉनस्टिक तो आप उसे ऑयल से थोड़ा सा ग्रीस कर ले पहले और फिर उसे उसे पोंछ दे। पहले ग्रीस कर ले और उसके बाद उसे कपड़े से पोंछ ले ताकि वो क्लीन हो जाए, उसके बाद ही यूज़ करें ये बैटर। देखिए अभी हाई फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है। जब भी आप Tortilla wrap बनाओ तो उसे हाई फ्लेम पर ही कुक करें और इसे कुक होने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता, फटाफट से बन जाता है। एकदम इजी है और एकदम इजी वे में फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। देखिए एक चमचा, एक चम्मच बड़ा वाला जो है चमचा जिसे कहते हैं वो हम इसके अंदर भर के डाल देंगे और उसे अच्छे से लगे हाथ गोल गोल घुमा देंगे। जैसे हम डोसा का बैटर फैलाते हैं ना, वैसे ही हमें इसे भी फैला देना है। एकदम पतला पतला बनाना है। बहुत ही अच्छा Tortilla wrap हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए एक ही मिनट के अंदर आप इसे फटाफट से चुटकियों में बनाकर तैयार कर लोगे। तो देखिए ये एक साइड कुक हो गई है, तो अब हम हाथ से ही हाथ से ही इसे टर्न कर लेंगे। देखिए तो ये इजीली हो जाएगा। दोनों ही साइड हमें सेक लेना है, दोनों ही साइड ज़्यादा नहीं कुक करना है, बस एक मिनट के अंदर तो दोनों ही साइड कुक हो जाएगी। आप देख सकते हो ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब भी हम रेसिपीज़ बनाएंगे दूसरी तब हमें इसे फिर से कुक करना ही है, तो इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है अभी। तो इस प्रकार से ये हमारा Tortilla wrap बनकर तैयार हो गया। मैंने आपको दिखाने के लिए दो बार घुमाया और बताया, लेकिन एक बार में ही ये हो गया था और हो चुका था। तो आपको भी इसे एक बार ही घुमाकर बना लेना है। देखिए मैं दूसरी भी बनाकर दिखा रही हूँ। पहली जो बनाई तो हमें पैन को अच्छे से क्लीन कर लेना है पहले पोंछ कर, ताकि कोई डस्ट ना रह जाए। और फिर दूसरी बार भी हमें इसके अंदर उसी सेम प्रोसेस करनी है, डाल देना है बैटर और इस प्रकार से घुमा लेना है। देखिए एकदम इजी वे में फटाफट से सिंपल बन कर तैयार हो जाता है। और आपको इसे किस प्रकार से रखना है बनने के बाद आगे की प्रोसेस वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को स्किप किए बिना, वीडियो को स्किप किए बिना एंड तक ज़रूर से देखिए ताकि टिप्स एंड ट्रिक्स आपको सारी समझ में आए, वरना आप एक ट्रिक्स या एक टिप्स आप भूल जाओगे, मिस कर दोगे तो वही तो आपकी रेसिपी अच्छे से बनकर नहीं तैयार होगी। देखिए ये दूसरा wrap भी हमारा बनकर तैयार हो गया है। कितना इजी वे में फटाफट से बनकर तैयार होता है, आप देख सकते हो। आप इसमें से कई सारी रेसिपीज़ बना सकते हो। एक बार आप इसे बनाकर स्टोर भी कर सकते हो। चाहो तो तुरंत बना सकते हो रेसिपी, चाहो तो आप इसे स्टोर भी कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी, आप जैसा करना चाहो। लेकिन मैं तो इसे स्टोर कर लेती हूँ ताकि जब भी मेरे वेद को खाने का मन हो कुछ भी, तो मैं इंस्टेंटली फटाफट उसके लिए कुछ भी बना सकती हूँ। इसलिए मैं इसे थोड़ी सी बनाकर स्टोर कर लेती हूँ। देखिए दो तीन मैंने आपको इस प्रकार से बनाकर दिखा दी। देखिए जैसे ही होता है तो इसकी साइड छोड़ देता है ताकि हमें समझ में आ जाता है कि ये हमारा Tortilla wrap कुक हो चुका है। वन साइड कुक हो गई, दूसरी साइड भी कुक हो गई। देखिए डालते ही ये कुक हो जाता है। और फ्लेम हमेशा जब भी आप ये बनाओ तो इस बात का ध्यान रखना कि फ्लेम को हमें हाई ही रखना है, कभी भी लो नहीं रखना, इस बात का हमें ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो रेसिपी को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो देखिए ये रोटियां हमारी Tortilla wrap हमारी बनकर तैयार हो गई। लेकिन इसे रखने का भी एक मेथड है। जैसे ही ये होती है wrap तो हमें इस प्रकार का एक नैपकिन ले लेना है या कोई कॉटन का कपड़ा जो क्लीन हो, उसके अंदर हमें ये प्लेस कर देना है और वापस से उसे हमें ढक देना है। और फिर हम हमें बनाते जाना है और फिर उसके अंदर हमें रखते जाना है और ढक कर ही रखें, हमें ढककर ही रखना है कॉटन के कपड़े से ताकि ये सूख न जाए, इसके अंदर हवा न लगे। और ये इस प्रकार से रखोगे तो ये बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। देखिए इसे मैंने ढककर रखा था, देखिए ये कितनी सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है, मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए तो इस प्रकार से आप इसे बनाएं और स्टोर करें। तो इसे आप फ्रिज के अंदर रखोगे तो सात दिन के करीब आप रख सकते हो, लेकिन अगर फ्रीज़र में रखोगे तो ज़्यादा दिन तक आप इसे स्टोर कर सकते हो। तो इस प्रकार से फ्रिज के अंदर रखने की भी मैं मेथड बता रही हूँ आपको। तो देखिए इस प्रकार से एक नैपकिन ले ले और उसके अंदर आप इस प्रकार से फोल्ड कर दे। उसके बाद आप इसे एक पॉलीथीन या जिपलॉक जो आता है, उस जिपलॉक के अंदर जो एयर टाइट होता है, वो डब्बा भी आप हो सकता है तो आप डब्बे के अंदर भी रख सकते हो। मैं इस प्रकार से जिपलॉक के अंदर रखती हूँ। तो देखिए इस प्रकार से हमें फोल्ड करके जिपलॉक के अंदर डाल देना है और इसे फ्रिज के अंदर रखो तो सात आठ दिन तक रख सकते हो और अगर फ्रीज़र में रखना है तो दस पंद्रह दिन के करीब आप रख सकते हो। और जब भी यूज़ करना है तो थोड़ी देर के पहले आप इसे निकाल कर बाहर रख दो और फिर इसका यूज़ करो तो बहुत ही अच्छे से बन पाएगी आपकी रेसिपी। तो फ्रेंड्स मेरे लास्ट वीडियो का जो व्यूवर्स हैं उनको thanks जाता है एफबी पेज के व्यूवर्स को। तो उसमें से है महेश पटेल, राजू गमित, छाया पटेल, टोनी टेलर, विपुल पटेल और आशीष पटेल। इन सबको मेरी तरफ से शुक्रिया अदा, thank you thank you, दिल से इन सबको मैं शुक्रिया अदा, धन्यवाद कहना चाहती हूँ। और आगे भी आप सब इसी तरह से मेरे पेज के संग जुड़े रहोगे ऐसी मुझे आशा है। Thank you. तो चलिए बाय बाय।